उसका बहुत बहुत स्वागत है एक नई सेशन में। आज के सेशन में हम लोग कंप्लीट करेंगे आप लोग का शॉर्ट टाइप क्वेश्चन जो आप लोग का, जो कि आप लोग का फाइव मार्क्स का रहेगा आपके एग्जाम में। तो उससे संबंधित आप लोग का जितना भी यूनिट वन से क्वेश्चन आने वाला है history के आप लोग का समेस्टर-1 का एग्जाम 2023 में नवंबर में आप लोग का जो एग्जाम होगा समेस्टर-1 का, उससे में, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे यूनिट 1 का थ्योरी मैंने आप लोग को करा दिया है, ठीक है। तो उससे अब जो आपका कंप्लीट जो क्वेश्चन बन के आता है ना शॉर्ट टाइप में, वो आपको मैं यहाँ पे करवाने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे देखो आपको धार्मिक ग्रंथ आ जाएगा एग्जाम में, साहित्यिक स्रोत में आप लोग क्या समझते हो, तो साहित्यिक स्रोत में आप लोग जैसे धार्मिक ग्रंथ आ गया, तो धार्मिक ग्रंथ को हम लोग कैसे डिस्कस करेंगे, सो देखिए यहाँ पे पॉइंट वाइज हम बना के लाए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो हर एक पॉइंट में हमने इसको जो डिस्कस करके लाया है। बाकी आपके लिए जो थ्योरी का क्लास तो मैंने बता ही दिया था आप लोग को, थ्योरी आप वहाँ से देख सकते हो, बाकी यहाँ से अपना क्वेश्चन कर लेना, ठीक है। देखो प्राचीन भारत का जो अधिकांश साहित्य जो है वो क्या है, धार्मिक ही है। इसका कारण यह है कि प्राचीन भारत में धर्म का व्यापक प्रभाव था। मतलब यानी कि पहले समय में जो भारत में था सबसे ज़्यादा किसका प्रभाव था, धार्मिक, यानी कि धर्म का, धर्म प्रचलन का, कि हम हिंदू धर्म से हैं, हम वैष्णव धर्म से हैं, हम सिख धर्म से हैं, हम बौद्ध धर्म से, जितना भी है पहले समय में, क्योंकि पहले समय में उतना आदमी लिटरेट नहीं थे, शिक्षित नहीं थे, इस वजह से जो है पहले समय में धर्म का ज़्यादा प्रचलन था, ठीक है। उसके बाद देखो इन धर्म ग्रंथों में जो इतिहास से संबंधित राजनीतिक हो गया, सामाजिक और आर्थिक सामग्रियां भी प्राप्त होती है हमको प्राचीन भारत से, ठीक। आप लोग का यही कारण है कि इन्हें प्राचीन इतिहास का स्रोत माना जाता है। किसको, धार्मिक ग्रंथ को, क्योंकि धार्मिक ग्रंथ से हम लोग को क्या क्या चीज़ मिलता है, राजनीतिक कैसे मतलब होता था पहले ज़माने में, उसके बाद समाज में क्या सामाजिक कार्य होता था उसके बारे में, और तीसरा हो गया आप लोग का आर्थिक सामग्री, यानी कि पहले ज़माने में लोग पहले ज़माने में क्या खाते पीते थे, क्या उपजाते थे, इन सभी चीज़ों को हम लोग को जानकारी कहाँ से मिलती है, धार्मिक ग्रंथ से, ठीक। यानी यूँ मान के चलो कि धार्मिक ग्रंथ एक ऐसा ग्रंथ है जिसके माध्यम से मुख्य रूप से मुझे राजनीतिक पुराने ज़माने में, उसके बाद पहले ज़माने में कितना चीज़ था, मतलब किस तरह से आदमी समाज में रहते थे, किस तरह से आदमी विचार व्यवहार था आदमी के एक दूसरे से, और साथ साथ पहले ज़माने में हम हम लोग को जो है क्या उपजाते थे, क्या खाते थे, कैसे रहते थे, इन सभी जानकारी हम लोग कहाँ से प्राप्त होती है, तो वो होती है हम लोग को प्राप्त धार्मिक ग्रंथ से, ठीक है। तो धार्मिक ग्रंथ का आप लोगों को डिस्कशन आप समझ में आ गया होगा कि धार्मिक ग्रंथ एक ऐसा ग्रंथ है जहाँ से मुख्य रूप से हम लोगों को जो है प्राचीन भारत का राजनीतिक जीवन, सामाजिक जीवन और पहले ज़माने में खाद्य सामग्री का जो आर्थिक सामग्री का कहाँ से क्या विकास हुआ, कहाँ से हम लोग स्टार्टिंग की, उन सभी की जानकारी हम लोग को कहाँ से प्राप्त होती है, तो धार्मिक ग्रंथ से। तो आप, आप लोग को क्लियर हो गया होगा धार्मिक ग्रंथ। चलिए आगे चलते हैं। ब्राह्मण धार्मिक ग्रंथ अब क्या है, पहले तो धार्मिक ग्रंथ हम पढ़ लिए, ठीक है। आप लोग यहाँ थोड़ा सा एक पॉइंट और नीचे था कि अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से इन धार्मिक ग्रंथों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया। जब हम इसको पढ़ने के लिए चलेंगे तो इसको तीन पार्ट में बांट दिया गया ताकि हम लोग अच्छे से इसको पढ़ सकें। पहला है ब्राह्मण, दूसरा है बौद्ध, तीसरा है जैन धर्म, ठीक है। अब देखिए ब्राह्मण धर्म आपका क्या कहलाता है, सो देखिए इसमें कंप्लीट यहाँ पे कि प्राचीन भारत के ब्राह्मण ग्रंथों में जब वेद हो गया आपका, ब्राह्मण हो गया, आरण्यक हो गया, उपनिषद हो गया, सूत्र हो गया, पुराण हो गया, वेदांग हो गया, स्मृतियाँ और महाकाव्य सर्वप्रमुख हैं। तो यहीं से आप लोग का क्वेश्चन अराइज होता है कि आप उपनिषद से आप क्या समझते हो, उपनिषद किसे कहते हैं, ठीक। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे आप समझ के रहोगे तो अपना आराम से एग्जाम में आप लिख दोगे अपने भाषा में, ठीक। और जब भी आपको लिखना है एग्जाम में तो अपने भाषा में बनाना है, ठीक है। ये नहीं कि ऐसे ऑलरेडी तो मैंने आपको अपनी भाषा में करके दिया, लेकिन आपको और इसमें लगता है तोड़ने के बाद तो हम उसमें कर देंगे आपको, ठीक है, आपको करने को जरूरी नहीं पड़ेगी। तो इसमें इसको इतने पार्ट में बांटा गया ब्राह्मण धार्मिक ग्रंथ को। तो ब्राह्मण धार्मिक ग्रंथ के यहाँ पे पहले वेद को पढ़ते हैं, वेद किसे कहते हैं। देखिए वेद जो आप लोग का ब्राह्मण धार्मिक ग्रंथों में वेद का स्थान सर्वप्रथम है। वेद की गणना जो विश्व साहित्य के प्राचीनतम ग्रंथों के रूप में की जाती है। अगर कहा जाए कि विश्व की सबसे प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है, सिर्फ भारत का ही नहीं विश्व का बात कर रहे हैं, पूरा दुनिया का, ठीक है, तो सबसे पुराना क्या हो जाएगा, वेद हो जाएगा। वेद जब विश्व की प्रथम रचना है। वेद का अर्थ क्या होता है, ज्ञान, मैंने आप लोग को पहले पढ़ा चुका है। तो जो बच्चे अभी फिर से अभी रिवाइज कर रहे हैं उनको मज़ा आ रहा होगा इसको पढ़ने में। प्राचीन भारतीय ऋषियों का ज्ञान जो वेदों से समाहित है, जितने भी प्राचीन के ऋषि हैं, ठीक है, उनका ज्ञान कहाँ से समाहित है, कहाँ से सम्मिलित है, तो वेद से ही। वेद में संख्या कितनी है, चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। इसमें जो है सबसे प्राचीनतम वेद आप लोग का कौन सा है, ऋग्वेद है, ठीक है। उसके बाद आप लोग का सामवेद है, यजुर्वेद और अथर्ववेद है, ठीक। कहता है कि इसमें आप लोग का जो आर्यों के जो समूहों पर प्रसार, संघर्ष, राजनीतिक तथा सामाजिक संगठन, आर्थिक जीवन का धार्मिक आस्थाओं के पर्याप्त उल्लेख प्राप्त होते हैं। यानी कि वेद का मतलब ही आप लोग का क्या होता है, ज्ञान। और इसमें हम लोग को जब प्राचीन भारत के इतिहास का एक हिस्सा माना जाता है इसको, क्योंकि इसी के माध्यम जितना भी ऋषि हो गए सभी का ज्ञान कहाँ से समाहित है, सम्मिलित है, तो वेद से ही समाहित है, ठीक। और इसको चार पार्ट में बांटा गया, ये आप लोग को याद रखना है, ठीक। इसकी रचना कब हुई थी, सो इसको देख लो एक बार थोड़ा सा यहाँ पे। इसका रचना काल आप लोग का पंद्रह सौ से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व के बीच के माना जाता है, ठीक है। तो अब ये आपका पहला वेद खत्म हो गया यहाँ से। अब हम चलें यहाँ पे दूसरा पार्ट में, इसका जो यहाँ पे ये निकल के आया, फिर उसके बाद ये पढ़ेंगे, फिर उसके बाद ये, फिर उसके बाद ये, ऐसे करके, ठीक है, वन बाय वन करके। तो अब देखिए ब्राह्मण किसको कहते हैं। ब्राह्मण का मतलब ये नहीं कि आप जाति से ले लो, ब्राह्मण का मतलब उस समय था जिसके मतलब वेदों का ज्ञान रखता था, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ब्राह्मण कहते थे, ठीक। तो इन ग्रंथों में जो है आर्यों की यज्ञ क्रिया का विशद वर्णन किया गया है, किसमें, ग्रंथों में, ठीक है।
आर्य किसको कहते हैं आप लोग हमें कमेंट करके बताना, क्योंकि आप लोग को मैं पिछले क्लास में बता चुका हूँ, ऐसे हम आगे बता देंगे आप लोग को आर्य किसको कहते हैं। तो ब्राह्मण शब्द का अर्थ है यज्ञ, अतः यज्ञ संबंधी इन साहित्यों को ब्राह्म साहित्य या ब्राह्मण कहा जाता है। यानी कि आप लोग का जितना भी यज्ञ से संबंधित कार्य है या फिर संबंधित आपका साहित्य है, इनको जो आप लोग ब्राह्मण साहित्य या फिर ब्राह्मण कहा गया है, जो कि आप लोग का यज्ञ से संबंधित होगा। आप आज के समय में किसको कहते हैं ब्राह्मण? तो एक जाति विशेष को कहते हैं, लेकिन ऐसा पहले ज़माने में नहीं था। यज्ञ का मतलब होता था ब्राह्मण, ब्राह्मण का मतलब था यज्ञ, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे कि ये ग्रंथ जो है गद्य में है और इसकी रचना का आधार वेद, ऐतरेय। अब देखिए ये किस प्रकार का है, पोइट्री है या प्रोज है, यानी कि गद्य है या पद्य है, तो ये कहानी टाइप में लिखा हुआ है, ठीक है। क्या चीज़ आपका ब्राह्मण ग्रंथ, ठीक है। तो आपका आधार इसका क्या है, वेद है, वाजसनेय है, पंचविश है और गोपथ प्रमुख ग्रंथ है, ठीक है, ब्राह्मण ग्रंथ में। अब ये ग्रंथ भी बहुत सारे, जैसे कि आप लोग कहेंगे वेद, तो वेद में सबसे प्रमुख कौन है आपका, ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है, इस तरह से। उसी तरह ब्राह्मण में सबसे प्रमुख कौन सा है, तो आप लोग का यहाँ पे देख सकते हो। कर्मकांड के बारे में यहाँ बताया गया। उसके पहले देखो यहाँ पे आपका वेद का आधार क्या है आप लोग का, ब्राह्मण का तो वेद है आधार इसका, मतलब इसका बेस क्या है, आधार, तो वेद से लिया गया है, कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन कहाँ से है, वेद से, ठीक। यद्यपि देखो यहाँ पे ब्राह्मण ग्रंथों का संबंध जो है यज्ञों के कर्म कांडों से, यानी कि ब्राह्मण ग्रंथ का मतलब ही हो क्या हो गया, यज्ञ, यानी कि जितना भी काम यज्ञ में होता है, पूजा अर्चना वेद मंत्र होता है ना, जितना चीज़, सबका कनेक्शन कहाँ से होता है, तो ब्राह्मण से होता है, ठीक है। और यही चल के आगे चल के अब क्या हो गया, जाति विशेष बन गया, और एक ब्राह्मण क्या हो गया, जाति ही बन गया, ठीक है। जो पूजा कराते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्राह्मण कहते हैं। यही एक जाति बन के आ गई आपके सामने में। तो यद्यपि ब्राह्मणों का जो संबंध है यज्ञों के कर्म कांडों से है, फिर भी इन तत्कालीन समाज तथा धार्मिक विचारों की महत्वपूर्ण सामग्री प्राप्त होती है। आगे से अब मुझे नहीं लगता है आप लोग ब्राह्मण समझने में और वेद समझने में कहीं से कोई दिक्कत होगा, और साथ ही साथ धार्मिक ग्रंथ समझने में। मेरा मकसद यही रहता है कि आप लोग को इतना तोड़ तोड़ के समझा दें कि आप लोग को कहीं से कोई भी दिक्कत ना हो। देखो एक बार क्लास कर लो यहाँ से, फिर आपको लिखने का मन होगा लिख लेना, या तो फिर आप लोग दो तीन बार क्लास रेगुलर करते रहोगे ना इसी क्लास को रिवीजन, तो बस आप लोग याद ही हो जाएगा, क्योंकि हम इतना अच्छा से आपको तोड़ तोड़ समझा देंगे, कोई से कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए अरण्य किसे कहते हैं या फिर अरण्यक से आप क्या समझते हो, क्वेश्चन इस टाइप से आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। उसके बारे में आपको क्या इतना लिख दोगे काफ़ी है, या फिर इसको विस्तार से कैसे लिखना अभी हम बता देंगे आप लोग को एग्जाम के टाइम पे कंप्लीट, ठीक है, उसके घबराना नहीं है आपको। तो अरण्य शब्द का अर्थ क्या होता है आप लोग का, वन होता है, ठीक है। अरण्य मतलब जंगल, वन होता है। चूँकि इन ग्रंथों का अध्ययन जब वनों से किया जाता है, अरण्य का जो अध्ययन कहाँ से किया जाता है, वन से, यानी कि वन से संबंधित सभी चीज़ के लिए, ठीक है, इसलिए जो इसका नाम क्या अरण्यक है। और यही कारण रहा कि इन्हें अरण्यक कहा जाता है। सीधा सीधी ये समझो कि आप लोग जैसे कि हम बोलते हैं गुड बॉय, ठीक है। गुड मतलब क्या होता है? अच्छा होता है। तो कहेगा कि गुड बुक, यानी कि आप सीधे समझ जाओ गुड बुक मतलब अच्छा बुक होगा। उसी तरह से अरण्य का मतलब क्या होता है? जंगल होता है। तो सीधा सीधा जिसके शीर्षक अगर जंगल होगा तो ऑब्वियसली उसमें है कि आपको जंगल के बारे में उसमें बताएगा। जैसे बताएगा कि जैसे कोई कोई कहानी ले लो, ठीक है, उस कहानी का शीर्षक है कि एक कंजूस सेठ, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है कि उस अंदर कहानी में क्या एक कंजूस सेठ होगा, उसके यहाँ कोई पैसा मांगने जाता होगा तो उसको नहीं देता होगा, सीधा सीधी बात है। उसी तरह से यहाँ पे अरण्य, अरण्य का मतलब ही क्या होता है? जंगल होता है। तो जिस वेद या फिर जिस ग्रंथ में हम लोग जंगल के बारे में पढ़ेंगे उसको हम लोग क्या कहते हैं? अरण्य कहते हैं, सीधी सी बात है, ठीक है। इन ग्रंथों में यज्ञवाद के स्थान पर चिंतनशील ज्ञान की स्थापना की। इस ग्रंथ में जो है यज्ञवाद यानी कि यज्ञ से हटके, यज्ञ के बारे में तो पिछले ग्रंथ में हम लोग पढ़ ही लिए ब्राह्मण में, यहाँ पे चिंतनशील यानी कि हम लोग चिंतन मनन जो भी हम लोग शांत मुद्रा में करते हैं उसी को हम लोग चिंतन मनन करते हैं। तो संख्या की दृष्टि से जो है अरण्यक सात है। इसकी संख्या कितनी अरण्य की? सात। कौन कौन सी? ऐतरेय, शाखायन, तैत्तिरीय, मैत्रायणी, यादंचनी और बृहदारण्यक और तलवकार, ठीक है। फिलहाल आप इतना कंप्लीट करते जाओ, मुझे बस एक ही चीज़ चाहिए आप लोग से, वो है आप लोग रेगुलरिटी क्लास में, ठीक है। बाकी मैं भी आप क्लास में रेगुलर रहूँगा, आप लोग से ये बस रिक्वेस्ट है, ठीक है। कल मेरा थोड़ा सा बर्थडे था तो इसलिए मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था क्लास लेने में। चलिए उपनिषद के बारे में आप लोग जानेंगे, उपनिषद क्या है, उपनिषद आप किसे कहते हो, इनके बारे में, ठीक है। अब क्वेश्चन इसी टाइप से आपके एग्जाम में आते हैं। तो उपनिषद का अर्थ क्या होता है? समीप बैठना। उपनिषद, उपजोरनिषद क्या होता है? उपजोरनिषद, उपनिषद यानी कि समीप बैठना, इसका मतलब होता है समीप बैठना। इन ग्रंथों में जब हम लोग दर्शन तथा अध्यात्म का गंभीर चिंतन किया गया है, किसमें? उपनिषद में। दर्शन, दर्शन का मतलब क्या होता है कि हमारे पुराने साहित्य में दिया जाता है दर्शन का मतलब यह होता है कि भगवान से या फिर ज्ञान का कंप्लीट आपके अंदर पूरा हो जाना, उसी को क्या कहते हैं? दर्शन कहते हैं, ठीक। और अध्यात्म आपके आपको जो मतलब भगवान में विश्वास रखते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं? अध्यात्म कहते हैं। तो इन ग्रंथ में हम लोग को ये बताया गया है कि इस ग्रंथ का मतलब ही होता है क्या, आप लोग का जो गहन भगवान से दर्शन या फिर अध्यात्म यानी भगवान में विश्वास करना, ठीक। इनका जो है मुख्य विषय जो है ज्ञान की जिज्ञासा और पार ब्रह्म की स्थापना। इसका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि भगवान के अंदर विश्वास करना, भगवान के ऊपर, कि भगवान है दुनिया में, जो करेंगे भगवान ही करेंगे, इन सब के बारे में जिज्ञासा जगाना आदमियों में और उनके ऊपर जो है भगवान के बारे में स्थापना करना कि आप भी पूजा कीजिए, अच्छी बात है, दिमाग शांत रहेगा, पढ़ने में मन लगेगा, ये सब, ठीक है। आगे देखिए, उपनिषदों को जो हम लोग ब्रह्म विद्या भी कहा गया है, क्योंकि इसमें हम लोग किसके बारे में जानते हैं? भगवान के बारे में जानते हैं, अध्यात्म के बारे में जानते हैं, इसलिए इसको जो हम लोग क्या कहते हैं? ब्रह्म विद्या भी कहते हैं।
उपनिषदों में ईशावास्य, केन, कठ, प्रश्न मुंडक, मांडुक्य, तैत्तिरीय, श्वेताश्वतर, छांदोग्य, बृहदारण्यक एवं कौसाम्बी की उपनिषद आप लोग का सर्वप्रमुख है। सबसे अच्छा सा जो आप लोग का टाइटल होता है ना, वही आप लोग का प्रमुख होता है। तो उपनिषद में सबसे फेमस आप लोग का ये सब है, ठीक है ना। ये सबको आप लोग, हम तो बोलेंगे आप लोग कॉपी में इसको नोट कर ले, ठीक है। बाकी आप लोग का मर्जी, आप यहाँ से क्लास करके भी याद कर सकते हो, आपका आपका माइंड शार्प है तो, ठीक। आगे देखिए, सूत्र साहित्य क्या होता है। सूत्र साहित्य का मतलब क्या होता है? सूत्र साहित्य के जो तीन भाग हैं, कल्प सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। कल्प सूत्र में हम लोग जो यज्ञों का विधि नियम प्रतिपादित किया गया है। कल्प सूत्र में मुख्य रूप से यज्ञ का जितना नियम होता है उसके बारे में जानते हैं। गृह सूत्र में मनुष्य के लौकिक और परलौकिक कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। किसमें? गृह सूत्र में, यानी कि घर गृहस्थी वाले बात, ठीक है। जबकि धर्म सूत्र आप लोग का मनुष्य के विभिन्न धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक अधिकारों के कर्तव्यों का वर्णन करती है। देखो यहाँ पे तीन सूत्र दिया हुआ है ना, कौन कौन सा है? कल्प सूत्र, दूसरा है गृह सूत्र, तीसरा है धर्म सूत्र। कल्प सूत्र आपका क्या है, जो आप लोग का वेद या फिर आप लोग का जो है यज्ञ से संबंधित जानकारी बताता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कल्प सूत्र। लेकिन जो आपका गृह सूत्र है वो आपका घर गृहस्थी लौकिक बारे में बताएगा। उसके बाद तीसरा आपका धर्म सूत्र है, तो धर्म सूत्र नाम सुनने से लग रहा है आप लोग का जो धर्म के बारे में जो विशेष बताएगा उसी को हम लोग धर्म सूत्र कहते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए वेदांग क्या होता है आप लोग का। तो वेदांग जब मुख्य रूप से आप लोग का क्या होता है, सो देखो यहाँ पे वेदांग जब प्राचीन इतिहास का एक स्रोत है, एक माध्यम है हम लोग को अध्ययन करने का, वेदांग में सम्मिलित किया गया सब बात को प्राचीन समय में ये मतलब ऋषि मुनि हुआ करते थे, जो भी हुआ करते थे, इन सब बारे में, जिनकी संख्या जो छः है और ये वेदों से संबंधित है। और यही कारण है कि इन्हें वेदों का अंग या फिर वेदांग कहा जाता है। वेदों के अंग को हम लोग क्या कहते हैं, वेदांग। पापा के अंग को क्या कहते हैं, पुत्र कहते हैं, यानी कि उनके मतलब दाहिना बायां हाथ जो कि उनका आगे जो उनका होता है, क्या कहते हैं, ऐसा कह सकते हो कि उनका जब फैमिली को आगे बढ़ाने वाले के उनके पुत्र होते हैं। उसी तरह से यहाँ पे क्या हो सकता है, तो वेद का जो आगे बढ़ाने वाला होता है उसको वेदांग कहते हैं, ठीक। तो इनके अंतर्गत जो हम लोग शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष के बारे में जानते हैं। देखिए शिक्षा मतलब आपका नॉलेज हो गया, कल्प आपका क्या हो गया जिसमें हम लोग व्याकरण यज्ञ के बारे में जानते हैं, व्याकरण आप लोग का हो गया जो आपको आगे ऋषि मुनि के बारे में जैसे वेद व्यास बताए थे, जो भी उनके बारे में बताएंगे आगे हम, छंद हो गया और ज्योतिष के बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। इनकी सहायता से जो है वेदों की बड़ी सरलता के साथ समझा जा सकता है। किसके माध्यम से? वेदांग के माध्यम से। जैसे कि कोई हार्ड बुक है, ठीक है, जैसे कोई पूरा इंग्लिश बुक है उसको हम लोग नहीं समझ सकते, लेकिन उसमें अगर वहाँ पे बगल में हिंदी लिखा रहेगा तो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, हिंदी भी समझ सकते हैं और इंग्लिश भी समझ सकते हैं। उसी तरह से वेद, वेद को समझना इतना आसान नहीं, उसके समझने के लिए आप लोग को किसकी सहायता लेना पड़ेगा, वेदांग की, तब आप अच्छे से उसको समझ सकते हो, ठीक।
तो यहाँ पे देखिए पाणिनि की अष्टाध्यायी व्याकरण ग्रंथ है। पाणिनि का फेमस क्या है आपका व्याकरण का ग्रंथ है। इनमें अठारह आप लोग अध्याय और अड़तीस सौ तिरसठ सूत्र है। अष्टाध्यायी के संबंध में जब कात्यायन ने वार्तिक बनाए, कालांतर पतंजलि ने पाणिनि के सूत्रों और कात्यायनों के वार्तिकों को स्पष्ट करने के लिए महाभाष्य की रचना की थी। इस प्रकार जो है व्याकरण के क्षेत्र में पाणिनि हो गए, कात्यायन हो गए, पतंजलि मुख्य आधार है। देखिए आप लोग ये बात ध्यान करना, व्याकरण के क्षेत्र में सबसे फेमस फेमस कौन कौन आदमी है आप लोग का। यहाँ पे देखो पाणिनि है, पाणिनि का व्याकरण आता है अभी आपके मार्केट में भी, कात्यायन का आता है और पतंजलि का आता है, ठीक। निरुक्त रचनाकार यास्क है। निरुक्त का रचनाकार कौन है? यास्क है, जिसमें बारह आप लोग का अध्याय है, जिसमें वैदिक शब्दों की व्याख्या की गई है मुख्य रूप से, और छंद शास्त्र के रचयिता आचार्य पिंगल हैं। ज्योतिष के क्षेत्र में आर्यभट्ट का ललवरामी और ब्रह्मगुप्त मुंजाल भास्कर के ग्रंथों का मुख्य स्थान है, ठीक है। वैदिक स्वरों में शुद्ध उच्चारण के लिए शिक्षा का निर्माण और प्रत्येक वेदों के लिए पृथक शिक्षा आप लोग का अनिवार्य है, ठीक। आगे देखेंगे स्मृति साहित्य, उसके बाद फिर आप लोग का महाकाव्य आता है, इससे आता है, ठीक, निकल के। चलिए लगता है इसका क्लास तो बहुत छोटा ही है। यहाँ से देख लो आप, ये तो हम कंप्लीट ही कर लिया। स्मृति साहित्य पढ़े कि नहीं पढ़े अभी? नहीं पढ़े, चलो स्मृति साहित्य को पढ़ लेते हैं आज। स्मृति साहित्य में आप लोग का मुख्य रूप से क्या पढ़ेंगे सो देखिए। स्मृति यानी कि स्मृति मतलब ये होता है आप लोग का रिमेम्बरिंग पावर, ठीक है। तो ब्राह्मण ग्रंथों में धर्म शास्त्रों का जिन्हें स्मृतियों के नाम से जाना जाता है उसका विशेष स्थान दिया गया किसमें? स्मृति साहित्य में। इन्हें हिंदू जो है समाज में संबंध महत्वपूर्ण सूचना प्राप्त होती है किससे? स्मृति साहित्य से। उनके जीवन यापन, आर्थिक गतिविधियों को जानने में ग्रंथ महत्वपूर्ण है। हिंदू जीवन को प्राचीन को जानने के लिए हम लोग किसका सहायता लेते हैं? स्मृति साहित्य का। स्मृति का मतलब ही होता है, ठीक है, यादगार, पुरानी वस्तुओं का यादों करना, ठीक है, उसलिए। तो इनकी रचना जो है सूत्र साहित्य के बाद हुई थी। प्रारंभिक स्मृतियों में मनुस्मृति और याज्ञवल्क्य स्मृति सर्वप्रमुख है। आप लोग अभी देखते होंगे मनुस्मृति जो है फिर बहुत फेमस है। आप लोग अगर पढ़े होंगे तो बुक भी आता है मनुस्मृति का। इन धर्मशास्त्रों में जो है भाष्य, टीका, निबंध का साहित्य विशाल है आप लोग का। बुहलर के अनुसार जो आप लोग का मनुस्मृति का रचना काल कब से कब के बीच में 200 से लेकर 200 ईसा बीच के रचना कृति है उसकी, ठीक है। अन्य स्मृतियाँ जब प्रवृत्ति मनु और याज्ञवल्क्य के अतिरिक्त आप लोग का जो है नारद, बृहस्पति और विष्णु की स्मृतियाँ महत्वपूर्ण है। उसके अलग से आप लोग का क्या मनुस्मृति और याज्ञवल्क्य के हटा के अगर हम देखेंगे तो नारद की मनुस्मृति अथी स्मृति हो गया, बृहस्पति स्मृति हो गया और विष्णु स्मृति महत्वपूर्ण अपना स्थान रखती है। इन स्मृतियों तत्कालीन सामाजिक विचारधारा के साथ ही जो है आप लोग का आर्थिक तथा व्यवस्था की भी जानकारी हम लोग को प्राप्त होती है। देखो महाकाव्य क्या है, उसके बारे में क्या समझते हैं वो देखिए अब आगे। तो वैदिक साहित्य के बाद महाकाव्यों का मुख्य स्थान आता है। वैदिक साहित्य के बाद महाकाव्य के अंतर्गत हम लोग रामायण और महाभारत आते हैं, जो हम लोग का बहुत फेवरेट होता है, आप लोग को पता होगा। ये महाकाव्य ऐतिहासिक घटनाओं के स्थूल रूप है। महाकाव्य में क्या मिलता है? महाभारत और रामायण। तो महाभारत और रामायण में क्या है? ऐतिहासिक घटना है, भगवान राम मारे रावण को युद्ध में, उसके बाद महाभारत में क्या होता है, अर्जुन मारे थे पांडव, ये सब जितना भी झंझट है सब, वो सब हम लोग कहाँ से मिलता है? महाकाव्य से नॉलेज हमको मिलता है, ठीक। इनमें रामायण की रचनाकार जो आपका महाभारत से पहले हुई थी, रामायण की रचना सबसे पहले हुई थी, महाभारत से भी पहले। तो परंपरा के अनुसार रामायण की रचना जो वाल्मीकि और महाभारत की रचना वेदव्यास द्वारा किया गया था। यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव आप लोग का निकल के आता है, रामायण की रचना कौन की है और यहाँ से महाभारत रचना कौन की, दोनों कमेंट करके आप अवश्य बताएंगे हमको, जिसका कि वाल्मीकि है और महाभारत की रचना वेदव्यास। देखिए कमेंट करिएगा तो आपका माइंड में ये बात सेट ही हो जाएगा, ठीक है, आप फिर इसको भूलोगे नहीं, इसलिए कमेंट कर दिया करो जो भी आपको याद हो, उससे क्या होगा आपका फिर आपको भूलोगे नहीं कभी उसको। नया विश्वास है तो आप लोग करके देख लेना, आप नहीं भूलोगे उसको, क्योंकि आप कमेंट करते आपको याद रहेगा। जेकोबी का मत है कि एक बहुत ही दार्शनिक से उनका मत मत है कि उनका विचार ये है कि इन महाकाव्यों का अंतिम स्वरूप 200 से 300 ईसा पूर्व में हुआ था और इन महाकाव्यों से तत्कालीन समाज की राजनीति, सामाजिक, आर्थिक राजनीति का ज्ञान प्राप्त हमें होता है। महाकाव्य के बारे में समझ ही गए होंगे आप लोग। चलिए पुराण के बारे में आप समझते हैं। देखिए पुराण क्या है आप लोग का, देखिए पुराण का अर्थ होता है आप लोग का प्राचीन होता है। इसके अंतर्गत धर्म, इतिहास, आख्यान आदि समस्त साहित्य आता है। इनकी रचना महाकाव्यों की समकालीन प्रतीत होती है। पुराण की समकालीन मतलब उसी एक काल में, ठीक है, समकालीन मतलब उस काल में जिस काल में आप लोग का जब महाकाव्य की रचना की गई तो उसी समय की बात है। पुराण में आदि काल से गुप्त काल तक ऐतिहासिक रचना की प्राप्त होती है। इसमें हम लोग आदि काल से लेके गुप्त काल के बीच की रचना को पढ़ते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पुराण कहते हैं, ठीक। तो पुराण आप लोग का अठारह है, लेकिन इतिहास दृष्टि से आप लोग का मत्स्य, वायु, विष्णु पुराण और ब्रह्मांड पुराण, भागवत पुराण, भविष्य पुराण और अग्नि पुराण ही आप लोग का महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। जो महत्वपूर्ण उसी के बारे में समझो बस। इसको देखो बौद्ध धर्म के बारे में आप लोग को हम कंप्लीट बता चुके हैं आप लोग को। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप लोग का जातक, देखो बौद्ध धर्म में आप लोग का जातक आता है जो कि आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जातक क्या बौद्ध धर्म में जातकों का प्राचीनतम भावना माना जाता है, यानी कि सबसे अगर पवित्र ग्रंथ है बौद्ध धर्म में तो वो क्या आपका जातक है। जातक कथा में गौतम बुद्ध के पूर्व जन्मों का जो है वर्णन किया गया है जब ये बोधिसत्व की स्थिति में थे, मतलब बोधिसत्व ये मतलब जब वो ज्ञान के मार्ग में थे उस समय। तो जातक कथाओं की संख्या टोटल कितनी है, पाँच सौ उनचास है। इन कथाओं में जो है तत्कालीन समाज का वर्णन मिलता है। विंटरनीज से ने लिखा है इसको जातक को, और यह केवल इसलिए नहीं कि वे साहित्य और कला के अंग हैं, इनका महत्व तृतीय सदी ईसा पूर्व के भारतीय सभ्यता दिग्दर्शन में कराने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। तो बौद्ध धर्म का साहित्य का एक पवित्र ग्रंथ क्या है, बौद्ध धर्म का जातक है। और बौद्ध धर्म के बारे में आप लोग डिटेल्स में एक वीडियो में बता चुका हूँ आप लोग को। इसमें तीन पिटक होते हैं, सूत्र पिटक, धम्म पिटक और विनय पिटक। इन सब के बारे में भी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में। एक बौद्ध धर्म का कंप्लीट वीडियो देखे तो उसको देख लेना। बाकी यहाँ से जितना भी आपका पॉइंट है सब आप लोग का पाँच मार्क्स का जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है ये है, ठीक है। इसको जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और इसका तैयारी मेरे भाई दिल से करो, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को कोई चारा नहीं है कहीं पे भी। कॉलेज में कितना पढ़ाया होता है हमको भी पता है। तो प्रयास कीजिए यहाँ से आप लोग अपना डेली क्लास कीजिए और मेरे लिए एक लाइक करके और एक कमेंट मेरे लिए जय हिंद जरूर किया कीजिए, ताकि मैं भी आप लोगों के साथ खुश रहूँ, आपके साथ क्लास क्लास दे रहा हूँ। धन्यवाद।